Fenil Sherdiwala, ये नाम भारतीय कॉमिक जगत में एक जाना पहचाना नाम है। ये जो शख्सियत है ये गुजरात के सूरत शहर से आती है और ये ना सिर्फ आपकी और हमारी तरह एक इंथुजियास्टिक कॉमिक्स प्रेमी है, बल्कि इनका अपना खुद का एक comic publishing house भी है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Fenil Comics की, जिसे मिस्टर शेरडीवाला पिछले बारह तेरह सालों से चला रहे हैं और इसके अंतर्गत इन्होंने कुछ एक टाइटल्स भी निकाले हैं जो कि लोगों ने काफ़ी पसंद किए हैं। तो इनका जो यूनिवर्स है छोटा सा Fenil Comics का, इसके अंतर्गत एक detective कैरेक्टर है JasoosBalram का, जो कि लोगों ने काफ़ी सराहना की है इस किरदार की। तो इसकी कुछ कॉमिक्स पास में आ चुकी हैं। आज इसकी पांचवी कॉमिक्स मार्केट में आई है जो कि आप करंटली देख सकते हैं। इसका नाम है Revolver. दोस्तों, अनफॉर्चुनेटली फॉर मी मैंने अभी तक Fenil Comics की कोई भी प्रस्तुति नहीं पढ़ी है, तो आ, ये मेरा दुर्भाग्य कि अब तक मैंने कुछ इस आ, के बारे में पढ़ा नहीं, बट फाइनली ये जो नई प्रस्तुति है मेरे हाथ आई है और इसको मैंने पढ़ लिया है। तो आज अपना जो भी अनुभव है वो मैं आपके साथ क्विकली साझा करना चाहूँगा। दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र और आप देख रहे हैं Comics Animal. बने रहिए मेरे साथ।
दोस्तों, जल्दी से बात करेंगे इस कॉमिक्स की रूपरेखा की और क्रिएटिव टीम की। तो ये जो शानदार कवर आर्ट आप देख रहे हैं, ये बनाया है मोहित आर्य और इंद्रजीत भानु ने। वहीं इसका बैक कवर आप देखेंगे तो कुछ कुछ ऐसा दिखता है। और यहीं से अगर हम लास्ट के दो पेजेस देखें तो लेफ्ट हैंड साइड जो पेज है उसमें पूरी लिस्ट दी गई है, उन सभी टाइटल्स के नाम दिए हुए हैं जो कि Fenil Comics के अंतर्गत अभी तक प्रकाशित हुए हैं। वहीं राइट हैंड साइड कुछ सुपर हीरोज़ और पुराने कवर्स आपको देखने को मिलेंगे। अब जल्दी से बात करते हैं क्रिएटिव टीम की। तो Fenil Sherdiwala जो कि पब्लिशर हैं, उन्होंने लेखन का और शब्दांकन का काम भी संभाला है। पेंसिलिंग मोहित आर्य और जफर इमरान की है, रंग सज्जा रुद्राक्ष चौधरी और प्रूफ रीडिंग निशांत पाराशर की है।
दोस्तों, कहानी के बारे में बात करूं तो पब्लिशर Fenil Sherdiwala जी यहाँ पर आपको राइटर की भूमिका भी निभाते हुए दिखेंगे। उनकी लिखी हुई एक comic book one shot story line है जो कि काफ़ी अच्छी बात है अपने आप में। आ, दोस्तों, आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये जो स्टोरी लाइन है मात्र चौदह पेजेस में सिमटी हुई है। तो एक जासूसी कहानी, इसकी काफ़ी अच्छी खासी पेस है और जिस तरह से ये प्रोग्रेस होती है काफ़ी अच्छा मालूम पड़ता है, एक अच्छा रीडिंग एक्सपीरियंस रहता है। मैं आपको क्विकली एक प्रीमाइस दे दूं इस कहानी का, and don't worry there will be no spoilers. कहानी की शुरुआत होती है एक किरदार के साथ। ये किरदार है इंस्पेक्टर दयाल का। ये एक कर्तव्यनिष्ठ पुलिस ऑफिसर है। एक रोज़ ये सड़क के किनारे बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ होता है, साथ ही पास में ही इसकी एक बाइक भी पड़ी होती है।
यकायक जैसे होश आता है you know वाहनों के आने जाने से जो आवाज़ें उठती हैं तो उसकी वजह से उठता है, एक भयंकर सरदर्द के साथ उठता है और याद करने की कोशिश करता है कि इसके साथ ऐसा हुआ क्या था, क्यों ये यहाँ पर इस अवस्था में पड़ा हुआ है। तो सबसे पहला जो आपको लगता है एक हंच होता है कि मतलब ये लूटपाट की आशंका से भरा हुआ जो आपका शक होता है, तो उसी शक के मद्देनज़र ये क्विकली अपना पर्स चेक करता है और अपने जो इम्पोर्टेंट बिलोंगिंग्स होती हैं कि कहीं कोई चोरी तो नहीं हुआ। सो पर्स में पैसे भी सही सलामत हैं, कोई ऐसी कीमती चीज़ भी चोरी नहीं हुई होती है, बाइक भी पास ही में लुढ़की हुई है बट सही सलामत है। सो, ऐसे में इनका इंस्पेक्टर वाला दिमाग थोड़ा सा सोचता है कि और क्या हुआ हो सकता है। तो इनको अपने सर्विस Revolver की चिंता होती है, जो कि एक आम सा रिएक्शन है। तुरंत ही ये अपना सर्विस Revolver चेक करते हैं तो वो अपनी जगह पर यथावत होता है, लेकिन उसके अंदर से तीन बुलेट्स मिसिंग होती हैं। बस दोस्तों ये ही इसका प्रीमाइसिस है, यहीं से कहानी आगे बढ़नी शुरू होती है और अपनी रोचकता को बनाए हुए आगे बढ़ती है। दोस्तों इस कहानी में काफ़ी बड़े बड़े स्पीच बबल्स आपको देखने को मिलेंगे और मैं आपको पहले ही बता दूं, इस ये कोई चिंता का विषय नहीं है। देखिए होता क्या है, जो जासूसी कहानियाँ होती हैं आ, उसका एक एलिमेंट होता है, उसका अपना एक नेचर होता है। इन जासूसी कहानियों में जो किरदार होते हैं वो आपस में बहुत बातें करते हैं, there are lot of dialogues, और उनके अलावा भी इन किरदारों के मन मस्तिष्क में काफ़ी कुछ विचार चलते रहते हैं और कुछ किरदारों को काफ़ी स्पष्टीकरण भी देना पड़ता है। तो ऐसे में स्पीच बबल के माध्यम से इन चीज़ों का, इन डायलॉग्स का, इन विचारों का बाहर आना बहुत लाजमी है। और दूसरी और सबसे बड़ी बड़ा कारण जो है इतने बड़े बड़े स्पीच बॉक्सेस का, वो ये कि मात्र चौदह पेजेस में सिमटी हुई ये जासूसी कहानी आपको एक पूरी कहानी परोसने की कोशिश करती है। तो ऐसे में I think just for this very reason I think हमको थोड़ा बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए इस कॉमिक्स को। दोस्तों अब बात करूंगा मैं JasoosBalram की। इस छोटी सी कहानी में भी ये किरदार काफ़ी अच्छी तरह से उभर कर सामने आता है। इस जासूसी किरदार का you know interrogation करना, you know जो सस्पेक्ट्स हैं, जो विक्टिम्स हैं, उनसे जो इंटरोगेशन करने का, सवाल जवाब करने का जो तौर तरीका है, वो ना सिर्फ लॉजिकल क्वेश्चन से भरा रहता है, बल्कि आ, वो मैनरिज्म थोड़ा सा इंटिमिडेटिंग भी है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। ये एक जासूसी किरदार को सूट भी करता है। वहीं उसके आ, उसके पर्सनालिटी में कुछ ऐसे स्ट्रीक्स भी आपको देखने को मिलेंगे जब आप कहानी पढ़ेंगे कि जो कि उसको एक अपने आप में एक अलग किरदार बनाता है। उसका मर्डर सस्पेक्ट के साथ माइंड गेम खेलना भी काफ़ी अच्छा और काफ़ी रोचक मालूम पड़ता है। और उसकी जो शक की सुई है वो लगभग तमाम किरदारों पर वन बाय वन घूमती रहती है और काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाया है कि इतनी छोटी कहानी में भी कि वो काफ़ी there a lot of thinking that he is doing, he is putting in a lot of efforts. तो पता लग रहा है आपको कि जासूसी दिमाग काम कर रहा है और जो छानबीन हो, हो रही है वो सही तरीके से लॉजिकल वे में चल रही है या नहीं, ये इसका अंदाज़ा आपको लग जाता है कहानी पढ़ते हुए। देखिए, ये सब जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं ये किसी भी जासूसी किरदार या उसकी जो कहानी होती है उसको एक पैनापन देती हैं और ये एब्सोल्युटली मस्ट हैव एलिमेंट्स हैं जो कि हर जासूसी कहानी में मेरे हिसाब से होने चाहिए। तो यहाँ पर और इन सभी अकाउंट्स पर ये किरदार और कहानी बिल्कुल आ, सही बैठते हैं, एक, एक अच्छा रीडिंग एक्सपीरियंस आपको देते हैं। चलिए अब बात करते हैं आर्टवर्क।
आर्टवर्क की बात करें दोस्तों तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि दो लोगों ने इसके आर्टवर्क पर काम किया है। पहला पेज बनाया है मोहित आर्य ने, वहीं बाकी के जो तेरह पेजेस हैं उसको ज़फ़र इमरान ने उसका पेंसिलिंग का काम देखा है। आ, ये जो बड़े बड़े स्पीच बबल्स यहाँ दिख रहे हैं उसका जस्टिफिकेशन मैं आपको पहले दे चुका हूँ। बाकी आर्टवर्क की हम बात कर रहे थे तो काम डिसेंट है, मुझे ज़्यादा कुछ समस्या नज़र नहीं आई सिवाय दो बातों के। एक तो JasoosBalram एक detective है, तो ऐसे किरदारों के हाव भाव और एक्सप्रेशंस के माध्यम से कहानी को एक बेहतर अंदाज बेहतर अंदाज में कहा जा सकता है। इसे थोड़ा और भुना सकते थे इस मौके को। दूसरा, एक दो पैनल्स ऐसे थे जहाँ पर डायलॉग्स और कैरेक्टर्स के बॉडी पोस्चर और जेस्चर मैच नहीं कर रहे थे, ऐसा लगा जैसे अदला बदली हो गई है डायलॉग्स की, तो उस पर थोड़ा काम करने की ज़रूरत है। बाकी मेरे हिसाब से सब कुछ चंगा सी ठीक लगा मुझे ओवरऑल ये पैकेज। क्विकली बात करेंगे साइज़, प्राइस, पेजेस और नॉवल्टी की। तो दोस्तों साइज़ इस comic book का एक स्टैंडर्ड कॉमिक साइज़ से थोड़ा सा छोटा है। डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सस्ता एडिशन हंड्रेड रुपीज़ का है और प्रीमियम एडिशन वन फिफ्टी रुपीज़ का। पेजेस की बात करें तो टोटल फोर्टीन पेजेस हैं और नॉवल्टीज़ के साथ कुछ भी नहीं है।
फाइनल वर्डिक्ट की बात करेंगे दोस्तों तो वो ये है कि साधारण से आर्टवर्क के बावजूद ये comic book आपको निराश नहीं करती है। कहानी अच्छी है, डायलॉग्स अच्छे लिखे हुए हैं और ग्रामेटिकल एरर्स ऑलमोस्ट नगण्य हैं, ना के बराबर। और सबसे अच्छी बात, ये जो स्टोरी लाइन है ये वन शॉट स्टोरी लाइन महज मात्र चौदह पेजेस में सिमटी हुई है, which is unthinkable. जहां बाकी पब्लिशर्स मतलब 28-28 पेजेस की नेवर एंडिंग सीरीज़ लेकर आ रहे हैं और वो भी लंबे लंबे अंतराल के बाद, तो ऐसे में इस छोटी सी मुकम्मल कहानी का आना अपने आप में एक सुखद अनुभव है। कहानी छोटी है दोस्तों, लेकिन आपको अपने आप में एक कंप्लीट रीडिंग एक्सपीरियंस देती है। आ, बेवजह के पैनल्स इसमें आपको नहीं दिखेंगे। आई थिंक पब्लिशर अगर चाहते तो इस चौदह पेज की कहानी को अट्ठाईस पेजेस में भी कह सकते थे, बट I think वो ना करके उन्होंने अपना खर्चा और आपके पैसे दोनों ही बचा लिए हैं। I think which is a good move. आप लोग इस कॉमिक को खरीद सकते हैं और मेरा ये सुझाव रहेगा कि अगर आपको टोटल पैसा वसूल फीलिंग चाहिए तो आप आ, इसका जो सस्ता एडिशन है, जो नॉर्मल एडिशन है, उसको आप खरीदें, जो कि मात्र सौ रुपये में है। इसका प्रीमियम एडिशन डेढ़ सौ रुपये में है, जो कि मैंने आपको बताया। बट अगर विन विन सिचुएशन आप चाहते हैं तो गो फॉर द सस्ता एडिशन। दोस्तों आज मैं फ़िलहाल चलता हूँ, इतना ही। आ, आज के एपिसोड में जल्दी आपसे मुलाकात करूँगा, तब तक के लिए गुड बाय।